Hello guys, welcome back to my channel Apna Chokha. Apna Chokha में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ सूखे चटपटदार सूखे आलू की सब्ज़ी, जो खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो चलिए इसकी रेसिपी को झट से देख लेते हैं। इस चटपटे और चटकारेदार सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिए हैं आधा किलो कच्चे आलू। कच्चे आलू को मैंने दो से तीन बार इसे पानी से अच्छी तरह से धो लिया है, ताकि इसकी स्किन के ऊपर जितने भी इम्प्योरिटीज़ या मिट्टी हो वो अच्छी तरह से निकल जाए। क्योंकि हमने आलू को यहाँ पर छिलकों के साथ बनाना है, ताकि हमें आलू के सारे गुण जितने भी हमारे इसके अंदर कैल्शियम, पोटेशियम, विटामिन है, हमें पूरे मिलें और हमारा आलू का कोई भी पार्ट इसमें वेस्ट नहीं जाएगा। इसके छिलके के साथ बनाने से इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है। सभी आलू को इस तरह से हम गोल गोल काट लेंगे। आलू को काटते समय सिर्फ एक बात का ध्यान रहे कि ये आलू बहुत ज़्यादा पतले ना हो, बस इस तरह से मोटे-मोटे हमारे काटने हैं आलू, ताकि हमारे आलू अच्छे से जल्दी से गल भी जाएं और घुले भी नहीं। अब एक स्ट्रेनर यानी कि छन्नी लेंगे जिसमें हम अपनी सब्जी को धोते हैं। अब सारे आलू को हम इसके अंदर डाल देंगे और टैप चला के अच्छे इस तरह से इसे दो से तीन बार और धो लेंगे इस तरह से, ताकि इसके अंदर जितना भी स्टार्च हो हमारा सारा स्टार्च निकल जाए। अब आलू अच्छे से धुल चुके हैं। अब इन्हें इसी बॉल के अंदर दोबारा इसे पानी के अंदर डुबो देंगे ताकि हमारे आलू बिल्कुल भी काले ना पड़ें। ये देखिए हमारे सभी आलू पानी में अच्छी तरह से डूब चुके हैं। अब इन आलू को एक साइड में रखेंगे। अब एक लेंगे कढ़ाई। अब दो से तीन छोटे चम्मच हम यहाँ पर लेंगे सरसों के तेल की। सरसों का तेल खाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्दी ऑप्शन है। आप चाहे दूसरे तेल का भी यूज़ कर सकते हैं जो अपने घर में खाते हैं। तेल को अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। इसके बाद मैं यहाँ पर डाला है आधा छोटा चम्मच जीरा और साथ में मैंने डाला है आधा छोटा चम्मच राई का। इसी के साथ मैं यहाँ पर डालूंगी चुटकी भर हींग। हींग की मात्रा मैंने थोड़ी सी यहाँ पर ज़्यादा रखी है, अगर अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इन सभी मसालों को हम अच्छी तरह से तड़काएंगे। राई हींग की बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। अब जितने भी हमने आलू गोल गोल काटे हैं अब इसके अंदर इसको हम डाल देंगे। सभी आलू डालने के बाद इसे हम एक कड़छी की सहायता से अच्छी तरह से मिला लेंगे ताकि हमारा जितना भी तेल और जीरा और राई का फ्लेवर है सभी आलू के अंदर अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। अभी इसके अंदर हम कोई भी मसाले का यूज़ नहीं करेंगे। अभी पहले इसको हम फिफ्टी परसेंट तक इसे ऐसे ही पकाएंगे, बिल्कुल सिम आंच पे, बिल्कुल सिम पे पकाना है। इसमें हल्का सा कोई भी पानी नहीं डालेंगे। आलू को रखे हुए दस मिनट हो चुके हैं। चलिए आलू को देखते हैं। ये देखिए हमारे आलू एट्टी परसेंट तक कुक हो चुके हैं। देख कितने बढ़िया हमारे आलू गल चुके हैं। अब इसके हम डालेंगे सूखे मसाले। सूखे मसाले में हम यहाँ पर डालेंगे स्वाद अनुसार नमक या फिर आधा चम्मच नमक।
इसी के साथ मैं यहाँ पर डालूँगी आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर का, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर का, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर का। साथ में यहाँ पर मैंने लिया है चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर और आधा छोटा चम्मच कस्तूरी मेथी का। कस्तूरी मेथी को हाथ से इस तरह से रगड़ कर डालें, इसमें हाथ में और सब्जी में दोनों में बहुत अच्छी खुशबू आती है। अब सभी मसालों को आलू के साथ अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और फिर से पाँच मिनट ढकेंगे ताकि सभी आलू मसाले के साथ मिलकर अच्छे, बहुत बढ़िया से अब आलू तैयार हो जाएं, बिल्कुल चटपटे से। पाँच मिनट हो चुके हैं, सभी मसाले आलू में अच्छी तरह से मिल चुके हैं। ये देखिए हमारे कितने बढ़िया, बिल्कुल माउथ वाटरिंग, मुंह में पानी लाने वाले आलू तैयार हैं। इसे गार्निश करेंगे हरा धनिया पत्ती के साथ और साथ में यहाँ पर मैं डालूंगी थोड़ा सा नींबू का रस। नींबू का रस आप अपनी क्वांटिटी के साथ कम या ज़्यादा कर सकते हैं, इससे इसका टेस्ट बहुत बढ़िया आता है, बिल्कुल चटकारेदार आता है। आप इस सूखे आलू की सब्ज़ी को आप गरम-गरम नान, परांठा और रोटी के साथ सर्व करें। आप इसका इस तरह से आलू अपने बच्चों को लंच में बना के दे सकते हैं। ये भी बहुत अच्छा हेल्दी ऑप्शन है lunch box recipe का। आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट ज़रूर करें।